ओम नमस जिवाए शामन माज सुक्ल पक्ष गवी बार नौमी तिथी दोपहर तीन बजकर दस मिनट तक लगी रहेगी तत्पस्चाथ दस मिन तिथी प्रारंब हो जाएगी चंद्रमा अनुराधा नक्षत्र में साम 7 बज कर 15 मिनट तक चलते रहेंगे तत्पस्चाथ जेष्ठा नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे अनुराधा नक्षत्र के नक्षत्र स्वामी सनी देव हैं आज के जन्मे जातक सुंदर परिस्रम करने वाले सारीरिक रूप से मजबूत खान पान में भी स्वतंत्र विचार रखने वाले यात्रा प्रिये मानसिक्ता वाले धन और एश्वर से युप्त होते हैं ऐसे जाता गुप्त कारियों में निपूर और प्रदिसोध की भावना लंबे समय तक बनी रहती है ये विज्ञान तथा तकनिकी कारियों में रूची रखने वाले, सम्मान पाने के इच्छुक, अग्धैन शील, विदेश यात्रा में रूची रखने वाले और उच्चा विलासी भी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा मंगल और शनी की स्थिती अनकूल रही तो पूर सफल होंगे चंद्रमा आज पूरे दिन बृच्चिक राशी में ही चलते रहेंगे जिसके राश स्वामी मंगल देव है आज के चंद्रमा पर राहू की पांचमी दिरिष्टी पढ़ती रहेगी जिससे विशेश तोर से बृच्चिक राशी के जातक प्रभावित होंगे अन्य जात्कों पर भी इसका प्रभाव उनके अपने कारकों और महादर्सा के अनुसार पढ़ता रहेगा मेश राशी के जातकों के कारियों में उपलब्धी हासिल होगी और आर्थिक पक्ष मजबूत होने से यात्मिश्वास में बिद्धी होगी मगर मन में नकारात्मस बिचारों का आना और स्वास्त के प्रतियोस अंतुष्टी महसूस हो सकती है कार्य योजनाओं में भागीदारी सफल रहेगी और आठिक मामलों में सफलता मिलती जाएगी सम्मंधित मामलों में यात्रा भी संभावित हैं मगर विरोधियों की वज़ा से अनावशक चिंता और हतोत साहित महसूस करेंगे शिक्षा प्रत्योगिता में अनुकूलता मिलेगी पारिवारिक सुख चैन में कमी मगर सामाजिक प्रतिष्ठा में बिध्धी होगी और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा बिष्रासी वाले जातकों को चंद्रमा के शनी के नक्षत्र की भूमी का सकारात्मक लाव देने के लिए प्रेरित है मानसिक सक्रियता और गुद्धिक औरसल का इस्तेमाल मन मुताविक आर्थिक लाव में सहयोग देंगे कारियों की अधिकता और नए प्रस्तावों के सामने आने का संकेत मिलता है साजेदारी के काम आज के लिए लावदायक रहेंगे सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी सासन सब्ताव अधिकारियों से सहयोग मिलता रहेगा ग्रिहोपयोगी वस्तों में बृद्धी होगी रुके हुए सरकारी कामकाश पूरे होंगे मगर स्वास सम्मंदी सावधानी विशेश तोर पर रखनी चाहिए साथ ही पत्मी के स्वास पर भी ध्यान देना चाहिए मित्वुन रासिके जात्कों के लिए के विकास और नई कार्योजनाओं के विस्तार का योग चल रहा है रचनात्मक् सक्रियता कार योजनाओं को सफल बनाने में सक्चम होंगी साज्यदारी सफल रहेगी यस्वरी पेरणा और प्रसासनिक सहयोग जाडी रहेगा आर्थिक पक्ष में थोड़ी कमी संभावित है मगर रूकी हुई योजनाय चालू हो सकती है नीजी निवेश संभव है सिख्छा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी मगर मन में नकारात्मक विचारों का दौर और स्वास सम्मंदी जटिलताओं का संकियत भी मिलता है सावधानी अप्यक्षित है कर्क राशी वाले जात्कों के लिए कारिच छित्र का विकास होगा और आर्थिक लाब में सहयोग मिलता रहेगा आपकी कारियों जनाय सकारात्मक रूप से चलती रहेगी अधिकारियों के उचित दिशा निर्देस का पालन करना चाहिए चंद्रमा के नीच राशी में होने से आपके उर्जास्तर और आत्मिश्वास में उतार चड़ाव बना रहेगा सिक्चा प्रत्योगिता में मेहनत करनी पड़ेगी साजेधारी के काम आज के लिए लावदायक रहेंगे पारिवारिक दायत की कूर्ती में चिंता और संसाधनों पर खर्च संभव है स्वास संबन दिव इसे सावधानी रखनी चाहिए वाहन सावधानी से चलाएं और पारिवारिक माहल को संतुलित करने की खोशिश करें सिंगरासी के जात्कों के लिए कारेच छेथ से उत्साह और मन मताविक आर्थिकलाव बना रहेगा मगर रुके हुए सरकारी काम काज में विवाद और हस्तक छेथ संभावित है हाला कि निजी निवेश के लिए आज का दिन अन्पूल रहेगा आपके मेहनत और दिड़िक्छा सक्ती से कारेच छेथ के बिस्तार में मदद मिलेगी अधिकारियों की पेरणा और कारेच छेथ में प्रोननती के अवसर सामने आएंगे विध्यार्थियों को अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलेगा नवीन योजनाव की बुनियाद मजबूत होगी और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्पूल रहेगा कन्याराशी के जात्मों को कारेच छेथ में बिस्तार का मौका मिलेगा अपने बुद्धिक अशल और दिड़िच्छा सकती से कई प्रस्ताव अपने पक्ष में कर सकते हैं साजेदारी के प्रस्ताव भी लावदायक सिद्ध होंगे मित्रोव और सहयोगियों से भी लाव संभव है मगर मन में भ्रम वा नकरात्मक भाव आने से कुछ कामों में अवरोध संभावित है हाला कि याक्थिक पक्ष मजबूत रहेगा बच्चों से सम्मंधित मामलों में चिंता लगी रहेगी और अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलेगा नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल है पारिवारिक गायत की पूर्टी होगी वैवाहिक प्रयास फलिभूत होंगे और स्वास सम्मंधि आवर्शक सावधानी बनाए रखें तूलाराशी के जात्कों को वाणी में सायम और विचारों में सुधार की प्रयणा मिलेगी आपके दोरा किये गए प्रयास सफल होंगे और उर्जा अस्तर में ब्रिध्धी होगी अपनी कारी और जजनाओं को सुचारी ढंक से पूरा करने में सहयोग मिलेगा आर्थिक लाव मेहनत के अनुसार मिलता जाएगा अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी ब्यावसाइक लेन देन में सावधानी रखें और नकारात्मक विचारों वाले दग्तियों से दूर रहें सासन सत्तावा राजनीतिक व्यक्तियों से सहयोग मिलेगा सामाजिक मान प्रतिष्ठा बनी रहेगी और स्वास्त के प्रति सावधानी रखनी चाहिए साथ ही वाहन सावधानी से चलाएं बिश्चिक राशी वाले जात्कों के लिए आज का किया गया पूरसाथ साथक होगा चली आ रही रुकावटें खत्म होंगी चंद्रमा आपकी राशी पर हैं मगर यह उनकी नीच राशी है रचनात्मक सक्रीता बनी रहेगी मगर भावना प्रधान सोच बिक्सित होगी मन में उठ रहे नकारात्मक विचारों को नियंतित करना जरूरी होगा धायर्य और सहयम से काम लेते हुए प्रयास जारी रखें भ्रह्म की इस्थिती संभावित है आर्थिक लाव साम्माने रहेगा मित्रों वा सहयोगियों से भी लाव संभव है विद्याथियों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा शिक्षा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा धनूराशिके जातकों के बढ़े हुए आत्मिश्वास और दिढ़िच्छा सक्ति का लाव कारे छेत के प्रगती में सहायक होगा और निदंतरता बनी रहेगी मगर महिला वर्ग से सावधानी अप्यक्षित है आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा संतान संबंधित दायुत की पूर्टी होगी और संबंधित मामलों में खर्ट संभव है कारे छेतर में यातरा का योग बनता है और नई कार्योजनाओं के बिस्तार में अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा मगर किसी मामले को लेकर अनावस्यक वाद विवाद और हस्तक छेप संभावित है सावधानी बनाए रखें विद्याखियों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा सिक्षा प्रत योगिता में सफलता मिलेगी और ग्रिहोप योगी वस्तूओं में विद्धी होगी मकर रासी के जात्कों को तातकालिक भावावेस को नियंतित रखना चाहिए केतु मंगल का योग आपकी रासी पर और नीचास्त चंद्रमा ग्यारहमे भाव में चल रहे हैं साथ ही राहु की पंचम दिश्टी चंद्रमा पर पढ़ रही है जो की सामाजिक और व्यक्तिगत रूप से मानसिक सोच को प्रभावित कर सकते हैं हाला कि अधिकारियों का सहयोग और विभागी अनुकूलता बनी रहेगी आर्थिक लाव मन मुताबिक मिलता रहेगा कारिच्षेत में रचनात्मक दबाव जारी है साजेदारी सफल रहेगी पारिवारिक सुक संतुष्टी में बिद्धी होगी बिद्यातियों के लिए आज का समय अनुकूल रहेगा शिक्षा प्रत्योगिता में सहयोग मिलेगा प्रयास जारी रखे और स्वास संबंदी आवस्यक सावधानी बनाए रखे कुम्बरासी के जात्मों के आत्म विश्वास और उर्जा अस्तर में बिद्धी होगी और कारिच्षेत में इसका लाव मिलेगा मगर मांसिक संबेदन सील्था और विरोधियों के सकरी होने से योजनाय प्रभावित हो सकती है सावधानी अप्यक्षित है हाला कि कार योजनाओं की निरेंतरता बनी रहेगी और साजये दारी के प्रस्ताव लावदायक रहेगे आर्थिक लाग मन मुताविक मिलता जाएगा वैवाहिक प्रस्ताव सफल रहेंगे मगर परिजनों के स्वास्त को लेकर चिंता में कमी आएगी विद्याथियों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी और नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा मीन राशी के जात्कों के लिए आर्थिक पक्ष मजबूत होगा आए के नया स्रोत बनेंगे और धार्मिक भावना बलवती होगी चल रही योजनाओं में गती आएगी सरकारी कामकाज पूरे होंगे आर्थिक लाव के लिए सहयोग जारी रहेगा रचनात में प्रयास सार्थक होंगे विरोधी परास्त रहेंगे पारिवारिक सदस्यों की सलाह पर अमल करें लाव मिलेगा नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा साथ ही स्वास संबंदी मामदों में सावधानी रखनी चाहिए सिक्षा प्रत्योगिता में प्रयास जारी रखे वैवाहिक प्रस्ताव सार्थक होंगे और देव दर्शन के योग बनते हैं आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाए